प्रेम प्रेसंग के चलते प्रेमिका की हत्या 10 दिसंबर से लापता प्रेमिका का शव बरामद पुलिस ने एक आरोपी को किया गिरफतार गिरफतार आरोपी की निशान देही पर यूवती का शव हुआ बरामद पुलिस ने शव को पोस्माटम के लिए जिला अस्पताल रामपूर भेजा वही गुसाई परिजनों ने थाने का किया घेरा और पुलिस के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया थाना पटवाई कल रख गाउं का है मामला अच्छा यह अज़िए लड़की कभ गई ती आपकी तर्फतारी मुष्वा तो चम सकाय अपती लड़की के ट्रट वोड़ी कहा में लिए यह लपणियों में लिए अच्छा अच्छा अब आपकी क्या माँगे अच्छा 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 इधर देखिए तो पुलिस की रासत में हो लोग अच्छा आपने कोई रिपोर्टर्च कराई थी हां रिपोर्टर्च कराई है पुलिस पुला अफ प्लिस ने ढूण डूणा नहीं था अच्छा तो आप लोग जाम लगाया क्यों लगाया क्यों लगाया कि अधर शवजी थे आप न करेंचिक प्रूछ को सिस्को फार्दरम आपको इस धर्मीर को इतन हुं आज हैं ते उसके पूरे के गेहा हैं और यह बताया गया था कि इसमें एक आरोपी जो उनकी जान्च की गई है जो आरोपी है उसके विशे में जब इसमें इन्वेस्टिकर किया गया तो यह जानकारी मिले कि उस आरोपी के दौरा उस लड़की की गई और आरोपी के निशान देई पर ही जो बाड़ी है उसको बरामत किया गया है इसके इलावा जे तथे सामने आए हैं कि जो आरोपी है उसके पत्नी के द्वारा तीन तारीख को जन्मक्त मुरादाबाद में मुकदमा काइन करवाय गया था अपने पत्ती के विरुद ज महिला की नौ तारीक को हत्या की गई और अभी तक कि पूष्टाच में जो सामने आया है जो आरोपी के दोरा इर्वाल किया गया है कि उसके पहले से जो जिस महिला की बाड़ी बरामत हुई है उससे पहले से बादची चल रही थी और नौ तारीक को उसको भुलवा करके उसने उसके हत्या की है, फिलहाल इसमे जो सभी तथे हैं, उनकी जान पर लग की जा रही है, कुछ नंबर हमारे पास में आए है, उन नंबरों की भी तवतीश की जा रही है, और एक आरोपी इसमें गिरफतर कर लिया गया है और बाकी अभी जांच का विशे है जिसमें क्या आगिकार भी की जाएगा जब परिजलोग आरोपी की उसकी रेब के बाद यकी जएगी है जैसा मैंने बताया कि जो आरोपी से हमने पूर्टाज की है और आरोपी की निशान देगी पेशी बाड़ी को बरामत किया गया और जो तथे संग्यान में उससे आपका विफ्टरा दिया गया है कि इसमें जो सब्सक्राइब है उसकी जो मृत तक मृत का है उससे काफी समय से बास्ची चल देगी है जो कि हमारे पास तो सरविलांस के डाटा उससे भी एविडेंट है बाट